नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel jenny education पे। मैं हूं आपका होस्ट pharmacist vikas. आज इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों सर्दी जुकाम की बेस्ट मेडिसिन के बारे में। ऐसी दो दवाइयों के बारे में हम जानेंगे जिसका उपयोग करने के बाद में सर्दी जुकाम बिल्कुल खत्म हो जाएगा। जिन लोगों को दोस्तों सर्दी जुकाम हो रहा है, नाक से पानी आ रहा है, बार बार उनको छींकें आ रही है, गला खराब है, साथ ही साथ उनको बुखार भी आ रहा है, तो इन सारी समस्याओं को दूर करने के लिए ऐसी दो पावरफुल मेडिसिन के बारे में हम बात करेंगे जिनका उपयोग करने के बाद में जो सर्दी जुकाम है वो जल्दी ही ठीक हो जाएगा। इस वीडियो में हम जानेंगे दो मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है sinarest tablet और दूसरी है cipmox 500 सौ capsule. दोनों के बारे में हम पूरी डिटेल से बात करेंगे। सो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखेगा, बहुत अच्छी जानकारी आपको मिलेगी। साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसी ही नई नई वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। सबसे पहले जानते हैं sinarest tablet के बारे में। sinarest tablet के अंदर तीन दवाइयाँ कॉम्बिनेशन में दी गई है। पहली है पैरासीटामोल, दूसरी फिनाइलएफ्रिन और तीसरी इसमें क्लोरफेनामिन मेलेट है। तीनों दवाइयाँ एक साथ मिलकर इसमें काम करती है जो कि सर्दी जुकाम जैसे लक्षण को ठीक करती है। जैसे कि जिन लोगों को नाक से पानी आ रहा है, बार बार नाक से पानी आ रहा है, नाक बंद हो गई है, छींकें आ रही है बार बार, साथ ही साथ उनका गला खराब है और बुखार भी आ रहा है, तो सर्दी जुकाम के लक्षण को ये ठीक करती है। तो इसका उपयोग कब कब करते हैं? जब आपको सर्दी जुकाम होता है तो इसका उपयोग एक बार सुबह और एक बार शाम को दो गोली खानी होती है, एक सुबह और एक शाम को। खाना खाने के बाद में ये गोली लेनी होती है। और इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी है, जैसे कि इसकी वजह से आपको ड्राउजीनेस फील हो सकता है और प्यास ज़्यादा लगने लगेगी, नोजिया वॉमिटिंग भी हो सकती है। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। बात करते हैं दूसरी मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है cipmox 500 सौ capsule. cipmox जो मेडिसिन है दोस्तों ये एक प्रकार का अमोक्सिसिलिन का कैप्सूल है, एंटीबायोटिक कैप्सूल है जो कि सिप्ला कंपनी की मेडिसिन है। और इस कैप्सूल का उपयोग तब करते हैं जब आपके आँख, नाक, कान, गले में इन्फेक्शन हो जाता है, चाहे वो फेफड़ों का इन्फेक्शन हो, तब ये गोली दी जाती है। तो जब भी आपको सर्दी जुकाम होता है तब ये गोली लेनी होती है। और इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट भी है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। उससे पहले जानिए ये गोली कब खानी होती है। तो अमोक्सिसिलिन का जो कैप्सूल है जिसका नाम है cipmox 500 सौ capsule, सबसे पहले इसकी लोअर डोज स्टार्ट की जाती है, जैसे कि 250 mg का कैप्सूल खाना होता है सुबह शाम खाना खाने के बाद में। अगर उससे आराम नहीं मिल रहा है तो फिर 500 mg का कैप्सूल दिया जाता है। पेशेंट की कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है किस प्रकार का सीवियर इन्फेक्शन उसको हुआ है। तो सर्दी जुकाम में 500 mg का कैप्सूल सुबह शाम देना होता है खाना खाने के बाद में। इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हैं, जैसे कि इसकी वजह से स्किन पर रैश हो सकते हैं, पेशेंट को डायरिया हो सकता है और नोजिया वॉमिटिंग भी हो सकती है। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफेक्ट हैं। ज़्यादा मात्रा में इसका उपयोग भी नहीं करना है। पाँच से सात दिन तक ये जो दवाइयाँ होती है वो खानी होती है। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। धन्यवाद, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए जेनी एजुकेशन यूट्यूब चैनल।